Hello friends, my kitchen king channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं एक स्पेशल रेसिपी बनाना सिखाऊँगी। जैसे कि अभी सर्दियों के सीज़न है तो बहुत के घर में मटर ज़रूर आते हैं। मेरे घर में भी आ रखा है। एक किलो मटर लाए थे इसके पापा, जो मैं और मेरी बेटी शाम को छीलने बैठ गए। इसी की रेसिपी आज बनाना दिखाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए, मटर हमने छील लिए। ये देखिए इतना सारा हुआ है, एक किलो मटर का छील के ज़्यादा होते हैं, मटर कम निकलता है। अब इसको मैं एक मिक्सर जार में ले लूँगी कच्चे मटर को। थोड़ी सी अदरक टुकड़ा करके ले लूँगी, हरी मिर्ची ले लेंगे अपने स्वाद अनुसार, जिसको हम पीस लेंगे। ये देखिए पीस लिया हमने, एक कढ़ाई लिया, इस पर थोड़ी सी रिफाइंड ऑयल डालूँगी और हाफ़ टी स्पून कलौंजी और थोड़ी सी हींग डालूँगी, तेल में चटका लेंगे। जो मैंने मटर की पेस्ट बनाई थी वो इस पर डाल दूँगी। कढ़ाई में भूंजने के लिए तेल के साथ नमक डाल लूँगी स्वाद अनुसार, थोड़ी सी हल्दी डाल दूँगी, कश्मीरी मिर्च पाउडर डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून। अब इनको सबको मिलाते हुए, चलाते हुए हमने कढ़ाई में इसको बिल्कुल सुखा लेना है। थोड़ी सी चीनी डालूँगी हम स्वाद अनुसार, इसमें ना थोड़ी सी चीनी भी डालेंगे, इससे क्या होता है टेस्ट बैलेंस हो जाती है। इसको बिल्कुल ऐसे सुखा लेंगे, कढ़ाई में से जब उतर आए तब समझ जाइए कि भून चुका है ये। अब ये कढ़ाई में से बिल्कुल उतर के आ गया। ये देखिए मैंने एक कटोरी में डाल लिया इसको। ये देखिए भून गया है बढ़िया से। अब ये हमारा स्टफिंग रेडी है। अब मैं दो कप मैदा ले लूँगी एक प्लेट में। इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डाल लूँगी और रिफाइंड ऑयल मोयाम के लिए डालूँगी। मोयाम बढ़िया होना चाहिए, कचौड़ी बिल्कुल करारे होनी चाहिए। तो रिफाइंड ऑयल भी डाल लेंगे। हाफ़ टी स्पून हमने कलौंजी ले लिया। गरम पानी से गूंदेंगे मैदा को, इसलिए गरम पानी कर लिया। पहले हम मोयाम के लिए आटे में, मैदे में हमने ऑयल, नमक ये सब अच्छे से मिल जानी चाहिए। ये देखिए ऐसे पकाना है, बिल्कुल तोड़ के दिखाना है, मोयम बढ़िया हुआ है। अब हम गरम पानी से मैदा को बिल्कुल धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी करके डाल के मैदा गूंद लेंगे। मैदा बढ़िया से गूंद चुका है, टाइट गूंदना है और हाथ में थोड़ी सी ऑयल लेके उसमें लगा देना है और एक कटोरी से ढक देना है। थोड़ी देर बाद ऐसे छोटी छोटी लेची काट लेना है, उसमें से हाथ में ऑयल लेके रिफाइंड ऑयल लेना है, ऐसे बना लेना है। जैसे पराठे में स्टफिंग भरते हैं, स्टफिंग बढ़िया होनी चाहिए। ये देखिए थोड़ी सी स्टफिंग लेके इसको मैदे के अंदर भर के बढ़िया से स्टफिंग भर के अब इसको ऐसे बंद कर लूँगी। देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ ऐसे ही बनाना है। अब इसको ऑयल लगा के ही बेलना है, ना मैदे में ना आटे में, बिल्कुल गोल गोल बना के और ऑयल लगा के इसको बेल लूँगी। हल्के हाथ पे बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है कचौड़ी में। ये ऐसे हल्के हाथ में बेल लिया मैंने, ये देखिए। अब मेरी रिफाइंड ऑयल लोहे के कढ़ाई में चढ़ा रखी थी, वो गर्म हो चुका है अच्छे से। धीमी आंच पर बिल्कुल पकाना है, कलछुए से थोड़ी थोड़ी तेल डाल डाल के ऐसे पकाना है ताकि ये फूल जाए। कचौड़ी फूल जाएंगे और बढ़िया एक कलर आ जाएगा, अच्छा लगेगा। मैदे में वैसे भी वाइट कलर ही रहता है, फिर भी थोड़ी थोड़ी ब्राउन कलर आ जाएगा। बिल्कुल धीमी आंच पे कचौड़ी पकाना है, बिल्कुल जलाना नहीं है, तेज आंच नहीं करना है। देखिए मेरी कचौड़ी कितना अच्छे से बन गया है। आप लोग भी सर्दियों में अपने घर पे बनाइए, खाइए और कमेंट्स पे ज़रूर बताइए कैसे बना है। हम बंगालियों में इसको बोलते हैं कढ़ाई कचौड़ी। देखिए कैसे बना है। अब मैंने खूब सारे बना लिए यहाँ पे। जैसे कि आज ना था थर्टी फर्स्ट दिसंबर, हम इसके साथ
आए थे गाजर के हलवा, सोयाबीन के चाप दो तरह की, धनिया के चटनी, प्याज, कच्चा प्याज, कचौड़ी, चिकन।
সব আলাদা আলাদা দেখো।
तो thank you viewers and bye bye 2023।
টেস্টটা আলাদা পাবে।